तो क्या आप लोग में मेरी तरह थोड़े से गरीब हूँ मतलब ये वीडियो आप लोग लिए नहीं है क्योंकि आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं थोड़े से बज़ट सीरीज के लैप्टॉप के बारे में मतलब आप लोग का बज़ट 30,000 रुपए से का 40,000 रुपए के बीच है और आप लोग अपने लिए एक अच्छा लैप्टॉप ढूल रहे हो गेमिंग के लिए, एडिटिंग के लिए, अपने कॉलिज वर्क के लिए या फिर अपने ओफिस वर्क के लिए तो ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ज्यादा खास हो सकती है तो आज की वीडियो का अंतर तक देखना है, अगर वीडियो पसंद आती है, तो आप लोगों पता है क्या करना है साथ ही सभी लैप्टॉप के जो बैस्ट बाइ लिंक है, वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देखर मिल जाएंगे तो अगर आप में से कोई को बाइक करना चाहता है, तो वहाँ से जाकर बाइक कर सकता है बट उससे पहले आप लोगों कुछ बाते क्लियर कर दूँ कि मैं लैप्टॉप के बारे में ज्यादा डेटेल में बात नहीं करूंगा एंड लैप्टॉप में जितने आपके कॉमन फीचर होते हैं, जैसे कि आपका वैपकेम, लूटूथ, वाइफाई, कीबोर्ड, माउस पेड, USB 2.0, USB 3.0, USB 3.0 जैसे जितने भी फीचर होते हैं, वो आपकी सभी लैप्टॉप में सिमिलर हैं, तो मैं उसको बाहरा बता के इ और पैसा दोनों मिलता है, नमबर फाइब पर जो लैप्टॉप है, वो है आपका Acer का Aspire 3, 29,000 पर कीमत में आने वाले जे लैप्टॉप, आपको बहुत बहतरीन फीचर आफर करता है, अपनी आउकाद के ऊपर, जहां पर कंपनी आपको आफर करती है, AMD का, एथिलॉन 3050U जो की बेसिकली आपका एक दो कोर वाला APU है, और APU है तो मतलब की इसके अंदर आपको रेडियो और उनके वेगा ग्राफिक्स भी इन बिल्ट देखने को मिल जाते हैं, जो की आपकी गेविंग में काफी जादा हेल्फ करते हैं, 50.6 इंचिस का HD डिस्प्ले, मतलब की एक 7, 6, 8P रेजुलेशन और डिस्पे जो की आपका TFT पैनल की उपर आता है, 4GB की DDR4 RAM जिसको आप लोग चाहो तो 8GB तक अब्रेड भी कर सकते हो, 256GB की SSD जो की आपके लैप्टोप को काफी जादा स्नेपी बनाती है, और अगर आप इसमें चाहो तो एक दो TV की हार्डिक्स भी लगा सकते हो, जो की आपकी 5400 RPM तक होनी चाहिए, Windows 11 Home Pre-Stroll देखने को मिल जाती है, जो की no doubt इसे काफी जादा latest बना देती है, वही अगर बैटरी के बारे बात आती हो, तो पहले बता दूँ कि जो बैटरी है, वो डिपेंट करती है कि आप लोग लैप्टॉप को किस तरीक 9KG, no doubt जो की काफी जादा सही है, अगर आपका वज़े 30,000 रुपए है, तो जे आपके लिए one of the best laptop हो सकता है, जो की आपको आज की डेट में मार्केट वे देखने को मिल जाता है, नमबर 4 पर जो लैप्टॉप आता है, वो हमारी लेट का सबसे great looking और stylish laptop हो जाता है, जो की है असुस का वीव बुक 40 2021 एडिशन है, हम सबको पता है कि जो असुस की वीव बुक है, वो famous है अपने great looks की वज़े से, जिसकी जो कीमत है वो है आपकी 40,000 रुपीज, जहां पर कम्पनी आपको offer करती है, इंटेल का core i3 1150 G4, जो की basically इंटेल का 11th generation का processor है, जो की आपका 2 core 4 threads की उपर आता है, जिसके अदर आपको Intel के integrated UHD GPU देखने को मिल जाता है, 40 inches का full HD display जो की आपका LCD पैनल है, 8 GB की DDR4 RAM जिसको आप लोग 12 GB तक upgrade भी कर सकते हो, and आपकी 3200 MHz की पर आती है, वही पर company storage के लिए आपको 256 GB की NVMe SSD offer करती है, जो की no doubt आपके laptop को बहुत ज़्यादे snappy बना देती है, Windows 10 Home Pre-install देरों मिलती है, and इसको आप लोचाओं तो future में Windows 11 में upgrade भी कर सकते हो, वही अगर बैटरी के बारे बात आती है, तो company ने पहले ही बोल दिया है, वही company ने बोला है कि अगर आप इसे अच्छे से use करते हो, तो laptop आपको 6 hour का battery backup offer कर देता है, weight इस laptop का है 1 1.6 kg जो कि no doubt laptop के लिए काफी अधा light weight है, and इसमें सबसे बड़ी बात कि इसके अंदर आपको एक fingerprint reader दिरों मिलता है, जो कि आपके laptop की security को कई गुना enhance कर देता है, जब तक कि आपके पास कुछ हराम फोर दोस्त ना हो, तो no doubt कि अगर आपको एक बहुत great looking laptop चाहाई है, तो य आपके लिए one of the best laptop हो सकता है, under 40,000 रुपीज, number 3 पर जो laptop आता है, वो brands lover के लिए एक अलगी value रखता है, क्योंकि number 3 पर जो laptop है, वो है आपका Dell का new 40, and no doubt कि यो Dell है, वो laptop की market में अपना एक अलगी नाम रखता है, जहां पर company आपको offer करती है, 38,000 रुपीजी कीमत में, AMD का Ryzen 3, 32, 50, U, जो की basically एक APU है, and no doubt अगर एक APU है, तो आपको इसके साथ Radeon के Vega graphics भी देखने हो मिल जाते है, जो की आपकी gaming performance हो, काफी ज़्यादा इनाइस कर देते है, वही अगर display के बारे में बात आती हो, तो इसके अंदर आपको देखने को मिलता है, 40 inches का full HD display, जो की आपका LCD panel की उपर आता है, 8 GB की DDR4 RAM, जिसको आप लोग 16 GB अबरेट कर सकते हो, and इसके अंदर आपको 1 TB की hard X देखने हो मिलती है, no doubt कि अगर आप लोग बहुत जादा storage को contain करके रखना चाहते हो, तो आप लोगों के लिए जो 256 GB के SSD है, वो कही ना कही थोड़ी कम पड़ जाएगी, Laptop के अंदर आपको Windows 11 और Microsoft Office 21 की subscription free में देखने को मिलती है, जो कि इस Laptop को value for money और जादा बना देती है, बैटरी के बारे बात आती है, तो company ने पहले बोल दिया है, जैसे आप Laptop यूज करोगे वैसा backup देगा, अपना जादे दिमाग मच चलाओ Laptop को लेके, and इतना चोरे के बाद भी जो इस Laptop का वज़न है, वो है आपका 1.59 kg जो कि no doubt Laptop के according बिलकुल perfect हो जाता है, नमबर 2, Lenovo IdeaPad 3, 39,000 रुपिस की price में आने वाले जे Laptop, आपको offer करता है Intel का Core i3 11th generation processor, जो कि basically आपका एक 2 Core औ 4 Thread वाला processor है, तो मतलब कि इसके अंदर जो आपको GPU का वो आपका एक integrated Intel का UHD graphics होने वाले है, वहीं एकर display के बारे में बात आती है, तो इसके अंदर आपको देखने को मिलता है 50.6 inches का full HD display जो कि no doubt आपका LCD panel होने वाला है, 8 GB की DDR4 RAM जिसको आप लोग चाहो तो 12 GB तर अपग्रेड कर सकते हो, 256 GB की SSD देखने बिल जाती है, इस Laptop के अंदर भी आपको Windows 11 और Microsoft Office 2021 का subscription देखने को बिल जाता है, जो कि इस Laptop को budget for money बना देता है, एंड इसकी जो सबसे अच्छी बात है कि इस Laptop के अंदर आपको 2 साल की warranty देखने को बिल जाती है, अगर आप लोग गलती से करोना से बच गई तो, वहीं अगा battery के बारे बात करते हो, तो जो इसका weight है, वो है आपका 1.65 kg जो कि no doubt laptop के according ठीक है, नमबर 1 पर जो laptop आता है, वो है आपका HP का 50 Ryzen 3 30 to 50 U, अब आप में से जितने लोग उससे पूछेंगे कि भाई, ये laptop नमबर 1 पर क्यों आता है, इसका symptom मसरी जाने कि 2 से पहले 1 ही आता है, तो बनी सी बात है कि मैं इस laptop को number 3 पर लेकर तो आप जानी सकता हूँ, तो काम चला लो थोड़ा सा, अगर मैं इस laptop के बारे में बात करूँ, तो कपरी आपको इस laptop के अंदर offer करती है 39,000 रुपीज में, Ryzen 3 30 to 50 U, जो कि basically आपका APU है, तो इसके साथ आपको Radeon के graphics देखने को मिल जाते है, 8 30.6 इसका एक full HD display, Windows 10 आपको pre-install देखों बिलती है, लेकिन आप इसे चाहो तो Windows 11 में upgrade कर सकते हो, वो भी free में, बैटरी बैक का company आपको इस पर 6 आवर तक का offer करती है, अगर आप इसे थोड़ा सा भी अच्छे से use करते हो, और इतना होरे के बाद भी जो इसका weight है, वो है 9.69 kg, no doubt वो लेफटर वे अकोर्डिक काफी ज्यादा ठीक है,